नमस्कार, YogJourney में मैं MadhuChoudhary आपका स्वागत करती हूँ। 40 की उम्र के बाद कई बार हमें थकान सी महसूस होने लगती है, हम एनर्जेटिक फील नहीं करते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि पूरा दिन एनर्जेटिक फील करें, आपकी रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ी रहे, आप एकदम स्वस्थ रहें, तो आपको अपने दिन की शुरुआत सही तरीके से करनी होगी। सुबह उठने के बाद पहला काम 2 मिनट डीप ब्रीदिंग करना। जब आप गहरी साँसें लेते हैं तो आपके शरीर में, ख़ास तौर से आपके ब्रेन में ऑक्सीजन का लेवल कई गुना बढ़ जाता है। ये आपके मन को शांत रखने के लिए बहुत ज़रूरी है। जब आप लंबी गहरी साँसें लेते हैं तो ये आपके अंदर प्राण शक्ति का संचार करती हैं। तो उठने के बाद लंबी गहरी साँसें लेना, आराम से आंखें बंद करके इस तरह से साँसें लें। पेट से सांस भरना शुरू करें और पूरा ऊपर तक जितना गहरा सांस आप ले सकते हैं लेना है, और जितना धीरे-धीरे आप सांस छोड़ सकते हैं छोड़ना है। ये आपके लिए एक किक की तरह होगा। दिन की ऐसी शुरुआत होगी कि आप पूरा दिन बहुत एनर्जेटिक फील करेंगे। और इसके बाद आपको शहद का सेवन करना है। कैसे? पानी को उबाल लें, ठंडा कर लें, एक गिलास पानी में एक चम्मच शहद मिलाकर इसका सेवन आपको करना है। ये आपके शरीर में कमाल के बदलाव लेकर आएगा, क्योंकि शहद कुछ-कुछ हमारे खून की संरचना से मिलता-जुलता है। ये सीधा जाकर आपके खून में मिल जाता है, आपको इंस्टेंट एनर्जी मिलती है। शहद का प्रयोग करने से आपके शरीर में जो खून की कमी है वो दूर हो जाएगी, आपके ब्लड का सर्कुलेशन इम्प्रूव होगा, खून की शुद्धि होगी, आपके ब्लड को प्योरीफाई करेगा। ये आपके शरीर में जीवन शक्ति को भर देगा, प्राण शक्ति को भर देगा, आपकी इम्यूनिटी कई गुना बढ़ जाएगी। आप पूरे दिन एकदम ऊर्जा से भरा हुआ महसूस करेंगे। ख़ास तौर से महिलाएं जिन्हें जगह-जगह दर्द होना शुरू हो जाता है, हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं, उनके लिए ये एक बहुत ताकतवर दवा की तरह काम करेगा। इसका सेवन करने से आपके शरीर के साथ-साथ मन पर भी बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा।
आप बहुत अच्छा, बहुत रिलैक्स महसूस करेंगे। आपके दिल और दिमाग पर इसका बहुत अच्छा असर पड़ेगा। आप जो आलस महसूस करते हैं वो आपके शरीर से पूरी तरह से दूर हो जाएगा। आप ऊर्जा का एक विस्फोट सा महसूस करेंगे अपने पूरे शरीर में। तो डीप ब्रीदिंग और शहद का सेवन आपके लिए एक अमृत की तरह काम करेगा। आपकी त्वचा पे एक ऐसा ग्लो आ जाएगा, चेहरा ऐसा चमकने लगेगा, शरीर का वज़न कम होने लगेगा, आपका डाइजेशन, आपका मेटाबॉलिज्म एकदम इम्प्रूव हो जाएगा। शहद का सेवन आपके शरीर में वात, पित्त और कफ में बैलेंस लेकर आएगा। इतने सारे गुणों के कारण शहद को आयुर्वेद में महा औषध कहा गया है। तो 40 की उम्र के बाद आपको ये दो चीज़ें रोज़ाना करनी है। जब आप ये करेंगे तो आप खुद महसूस कर पाएंगे अपने भीतर आ रहे अद्भुत बदलावों को। लेकिन याद रखें, किसी भी चीज़ का, चाहे वो कितनी भी अच्छी हो, बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रयोग नहीं करना है। तो एक या दो चम्मच से ज़्यादा शहद का उपयोग आपको नहीं करना है। और ख़ास तौर से अगर आपको किसी तरह का रोग है, कोई दवाइयाँ चल रही हैं, तो अपने डॉक्टर की सलाह लेना ना भूलें। ये प्रयोग करें और अपने एक्सपीरियंस हम सभी के साथ ज़रूर शेयर करें। अपना ख्याल रखें। नमस्कार।